बांदा कर्ट की चपेत पर आने से 31 वर्ष ये युवक की हुई मौत परिवार में मचा कोहराम पूरा मामला बांदा जन्पत के मरका थाना क्षेत्र के इंगवारी गाव का है जहां का रहने वाला स्वामी शरन पुत्र चंदा वर्मा उम्र तीस वर्ष के घर सहतन्य घरों पर शौट सर्कित होने लगी जिससे शौट सर्कित को देखकर अपने बच्चे को बचाने के लिए बाहर दोड़ा जिससे स्वामी शरन लोहे के दरवाजे पर हाथ टच कर दिया जिसकी कारण से कर्ट लग गई कर्ट लगने से मौत हो गई आसपास के परिजन वो लोगों ने देखा तो दंडे से स्वामी शरन को दरवाजे से हटाया और लेकर निजी साधन के द्वारा बबेरू सामुदायक स्वास्थि केंद्र में भरती कराया जहां पर डाक्तरों द देखते ही परेक्षन करने के बाद मृत घोशित कर दिया मौत की खबर सुनकर परिवार में कोहराम मच गया नंदू राम चतुरवेदी बांदा जी भाईय क्या नाम है आपका मेरा नाम है धीरा सुवर्मा जी आप इनको अभे लेके आए थे क्या हुआ है इनको अचानक मतलब हम लोग घर में थे अचानक लाइट आई बहुत तेजी से तो मतलब पूरे बस्ती में आग लग देई घर में कितनी भी वायरिंग थी तो प आठेवा यहां कंट वर्यस्त कितने बच्चे हैं इनके इनके दो क्यों पत्रबलिब्ट पत्र पत्र चंदा बर्मान उम्र लगवक 30 ती यह एकमारी गाउं थना मरका के रहने वाले थे कल साम को समय लगवक 7 वजे और 11,000 की लैन इनके गाउं में होके घर के उपर गई है उसका ताट तूट गया था घर में करन तागने से यह अपने घर की बिली बंद करने जा रहे थे स्विच ओप करने जा रहे थे उसी में करनेट लगने से इनकी म्रत्तू हो गई है परजन C.S.C. बविरू इनको लाए थे चिकेसा अधिकारी ने इनको म्रत्गोसित कर दिया है पंचा इतना मापीम की कारवाई कराई जा रही है माप लगने जाहे है थे छिकेसा हम इतना मापीम करने जाहाई भीम करते है करने है।